मंत्री की वो एक दिन के मुख्य मंत्री सीम साब को देखके याद आता है मुझे तो यह हम ऐसा इसके लिए बड़े आंदोलित रहते हैं तो हमारी सब की बाउनाओं को ध्यान में रखते हुए इन बेनों के लिए कुछ न कुछ अच्छा काम प्रदान मंत्री जी करे ये मेरा अधियन ताभारी हूं कि आज एक बहुती महत्त्पूर्ण विसह पे जो मानी रिते इस पांडे जी के द्वारा एक संकल्प के रूप में प्रस्तुत किया गया है उसकी चर्चा में भाग लेने का उसर आप में मुझे दिया पूर्वक्ताओं ने काफी विस्तार से बातें कहीं हैं उस सम्वन्द में हमारी सरकार भी इस आंगनबाडी कार्यकर्त या सहाईकाओं के न केवल उनके महत्त को रिखांकित करती है न केवल उनके दाइत्त को या उनके उस कर्तब के बोध के साथ साथ उनको जिस तरह से पिछले दिनों से लगातार सरकार ने एक मजबूत उस भारत के गाउं में रहने वाली महिलाएं या बच्चे जो कुपोसित हैं इस्टिंट हैं या गर अरभती महिलाएं हैं उन बच्चों को महिलाओं को किस तरीके से उनको नूट्रेशन के संबंद में इम्मुनाइजिशन के संबंद में या कुपोसर से एक स्वस्त मा और एक बच्चे को तयार करने में इस आंगनबाडी के केंद्र की भूमिका को निश्चित तोड़ से प आज पूरे भारत में एक तरह से ग्रामीन मा और बच्चों के देखभाल का ये केंद्र बन गया है और उसी नाते आज भारत सरकार ने पहले तो ये इंटिग्रेटेट चाइड डबलमेंट सर्विसेज के अंतरगत आता था लेकिन ये पहली बार हमारी सरकार या प्रधानम लहंगर के बच्चों को उस दिसा में उनको स्वस्त करने के दिसा में आंगनबाडी केंद्रों से आंगनबाडी सहाइकाओं करकर्तियों से काम ले उसके बजाए इन आंगनबाडी केंद्रों को एक सक्षम आंगनबाडी केंद्र और पोसन अभियान टू में जोड़ा गया तादपर है जैसे पूरवक्ताओं ने कहा कि अभी तक आंगनबाडी केंद्र जो थे वो कहीं पे दूर थे जहां पे उसकी कोई प्योगता नहीं थी कई घटना हैं मैं उसका उलेक नहीं करूँगा क्यों दिवाल गिर गई साथ बच्चों की डेथ हो गई एक बार दो आंगनबाडी केंद्र के पास से तालाब में डूब गए आज सरकार ने यह तैं कर लिया कि अब हम आंगनबाडी केंद्रों को अपने स्कूल के ही केंपस से जोडने का काम करेंगे जिससे जो पोसन अभियान दो है छे महीने से छे साल तक के बच्चों को तीन साल तक के बच्चों को जैसे जो खेलने की उम्र होती है उनको किस तरीके से काम किया जा सके ये एक बड़ी योजना बनाई है तो इससे साफ हो गया कि आंगनबाडी की महिलाओं की भूमी का दिन बदिन बहुत महत्तपूर होती जा जाए ऐसे तो ये काम 1975 में सुरू हुआ और 1975 में उस समय बेसिक था कि गाओं में मालनुट्रेशन या चाहिल हंगर के लिए इस विभाग बनाया जया लेकिन फिर 1978 में जब मुरार्जी देसाई जी प्रधान मनती थे तो इसको डिसकंटिन्यू कर दिया देश के उन गाओं में छेला गाओं में लेकिन मैं आज धन्यबाद दू को बच्चों को कुपोसित के काम को दूर करने के लिए इस आंगन बाडी केंद्रों को फिर से जीवित करने का काम किया जो आज इतना विस्तारित हुआ और जिस काम को आज प्रधान मनती सिरी ने दो दी कि जो उन्हों ने उस समय सुरू किया और उस समय अटल भिहारी आप इस देश की मानसिकता जानते हैं कि आज के चालिस साल पहले, पचास साल पहले, बच्चे पैदा होते थे, तो कितना महत तो रहता था गाउं में, घरों में खोसियां मनाई जाती थी, थालियां मजाई जाती थी, अगर कहीं बेटी पैदा हो गई, तो घर की महिलाओं के जैसे चेहरे उतर जाती थी, तो उस समय भूल हत्या, उस समय जिस तरीके से भेद था, उस भेद को दूर करने के लिए अटल बिहारी बाजपई जी के मन में आया, कि इन आगनबाड़ी केंद्रों को उन गर्ल चाइल्ड के लिए भी एजुकेट करने का काम, उनको स्वस्त रखने का काम, या बच्चों के लड़कों के बराबरी का स्थान देने का काम, उन लक्यों पर फोकस किया जाए, इन आगनबाड़ी केंद्रों से जोडने का काम किया, और आज इसलिए, जहां 2013-14 में 16,312 करोन का बजट था, आज मैं धन्यबाद दूंगा, कि इस पे 2020-21 मे 20,000, 33 करोड का बजट हुआ है, लगबग 4,000 कुछ करोड को बढ़ाया है, तो निश्चित तौड से कितना बड़ा फोकस है, कि हमारा हर बच्चा, हमारी हर बच्ची जो पैदा हो, वो कुपोसित नहो, या मा भी सोस्त हो, जच्चा बच्चा दोनों सस्त हो, तो इसलिए, और वो सक्च्चम आगनबाडी जो मैंने कहा और पोसन अभियान के लिए, सक्च्चन आगनबाडी वही है, जैसे हमारे टेनी मिस्रा जी ने कहा और लोह ने कहा, कि आज आगनबाडी केंद्रों में जो दूर थे, ना वहां पे पानी पीने की कोई सुविधा थी, ना कोई टोईलेट की सुविधा थी, ना कहीं कुछ थी, आज एक फैसला लिया गया, कि आगनबाडी सेंटर्स बिल भी स्ट्रेंटन विधा हाई क्वालिटी इंफ्रास्ट्रेक्चर, प्ले एक्विपमेंट्स, और उड़ वेल वेंटिलेटेड, वेल डिजाइन, और चाइल फ्रे बात भी, वो चाइल्ड फ्रेंडली हो, ऐसा आगनबाडी केंद बने, काफी अच्छा डिजाइन हो, बेंटिलेटेड हो, और सारी चीजों के साथ हो, और इन आगनबाडी वरकर को पहली बार, मैं मंतरी जी को बताई दूंगा, कि पहली बार ECCE, Early Childhood Care and Education की ट्रेनिंग आग आज वो जो हाई स्कूल पास होंगी, आगनबाडी वरकर्स, वो एक टीचर के रूप में 10 प्लस 2 होंगी, उनको एक 6 महिने का सर्टिफिकेट प्रोग्राम दिया जाएगा, उस 6 महिने के सर्टिफिकेट प्रोग्राम के बाद, वो केवल उनको पुस्टाहार नहीं देंगी या केवल एक नुटेशन के लिए जो पुस्टाहार है या रेडी टू इट है, वही केवल खिलाने का काम करेंगी, बलकि एक टीचर के रूप में, क्योंकि तीन साल की उम्र तक तो कोई पढ़ाई होती नहीं, उन बच्चों के साथ, उनका मानसिक जब दिमाग उनकी तेज से विकास की हो रहता है, तो कम से कम किसके साथ है, तो मैं समझता हूँ कि ये एक ट्रेनिंग प्रोगाम सुरू किया, और जो हाई स्कूल से कम होंगे, उनके लिए भी हुआ, कि उनको एक साल की डिपलोमा कराएंगे, इसको सर्टिफिकेट देंगे, जिससे कि कम से कम वो उ दिजिटल एंडिस्टेंस मोड यूजिंग डिटीएच, डिटीएच चैनल से एच बलाइच, स्मार्ट फोन साल सो, स्मार्ट फोन भी देने का जो कलपनाथी उस से साकार हो रहा है, या जो डिटीएच चैनल है, उसके माध्यम से भी पूरे देश में, तो आप सूचे कितन इस टेंड एलोन है, उन आगन बाड़ी को लोकेट करके प्राइमरी स्कूल में करेंगे, और उन वरकर्स ठीचर्स को जो होगा, वरकर्स ठीचर्स को इस तरीकूलम एंड पेड़ागोगी अब ECC, तो इस तरीके से होगा, और आज उस आगन बाड़ी का लाब भी मिलना है, आज हमने आगन बाड़ी का जो विस्तार किया है, वो निश्चित तोर से देश के सभी गाओं में, देश के सभी मजरों में किया, और आज उसी की देन है, कि दोजार बीस तक आठ करोन पच्पन लाख बिनफिसरीज लाभार्थी हो गये हैं, मतलब ये हमारी गर्भती महिल हैं बच्चे, जिसमें चिल्डरन जो चलके हैं, वो 6 करोन 56 लाख हो है, मैं इस बात का केवल उलेख इसलिए कर रहा हूं, अधिस्टाता महुत है, कि निश्चित तोर से मैं बहुत दिनों से इनकी मांग लेकर के मैं माननी मंतरी जी से भी मिला हूं, और मैं जानता हूं कि आखिर बहुत चीज़े हमने दी हैं भी अठारा को लेक किया, खुद बेनिवाल जी ने कि किस तरह से बढ़ाया है, एक मुस्त दो जार बारा से केवल जिस तरीके से हमारी आंगन बारी की लोगों को मांतर तीन हजार रुपया मिलता था, एक मुस्त तीन हजार से मांदे प 2250 से 3500 बढ़ाया, तो इस तरीके से या हेलपर्स रहे हों, उनको 15,000 से 2250 यह हम लोग की भावन आई थी, हम लोग लगातार मानी मंतरी जी से मिलते थे, पुदान मंतरी जी से भी कहते थे और कभी आंगन बारी की तरफ कभी किसी सरकार का ध्यान नहीं गया था, कि आंगन बारी महिलाएं, जो बरसात हो, जाडे हो, गर्मी हो, डोर स्टेप पर डिलिवरी करती हो, पुष्टाहार की, रेडी टू इट की करती हो, तो किस तरीके से लॉग डाउन में भी किया, उल्ले किया है, सभी ने किया, मैं भी उससे सहमत हूँ, कि लॉग डाउन में और इनको प्रधान मन्ती जी ने जिस तरह से कोरोना वाइरस की, जो मतलब कोरोना के योधा कहलाते हैं, जिस तरीके से डॉक्टर्स थे, पैरमेडिकल के थे, नर्सरी थी, आसा बहने थी, उसी तरह से हमारी सरकार ने आंगन बाड़ी को भी कोरोना वाइरस माना था, और पचास आखर प्रप्या मिलेगा, तो ऐसी तरह, तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि, जहां इनका दाईत ये बढ़़ा है, पहले भी आंगन बाड़ी के काम, केवल आगन बाड़ी का काम पुस्टाहार तक नहीं है, आज वन आगन बाड़ी के इंदों से हटके, अगर कोई पल्स- किसी राजी का मान दे कहीं कितना है, किसी राजी का मान दे कहीं कुछ है, तो इसको किस तरीके से इसमें एक रुपता लाई जा सके, क्योंकि आज जब इतनी बड़ी भूमिका है, कि आज 6,56,000,000 बच्चों को आज ये सीधे आंगन बाड़ी की महिलाएं, उनके बीच में कुपोसित या उनके चाहिए प्रिग्नेंट महिलाएं हो, लेक्टिटिंग मदर्स हो, दूद पिलाती हुई, वो करीब 1,68,000,000 हैं, इनके बीच नों काम कर रही हैं, तो इनको निश्चित तोड़ से किस तरीके से राज्यों के माध्ध्यम से इसको और किया जब थे थे थ को एक बदलने की बात कर रही हैं, अब हम साउथ इस्टेसिया के साथ तुलना नहीं करेंगे, हम इस इन इन देशों के, बंगला देश, नेपाल या स्री लंका या आसपास के कहीं, कि आज हमारे बच्चों को जी नूट्रेशन है, या बच्चों के लिए उनके आहार हैं, इस तरह से ट्वीट है, आज सरकार इस बात को ध्यान दें, क्योंकि हम यह मानते हैं कि इस देश की दुनिया में अगर हमको बिसुगुरू बनना है, तो हमारी सबसे बड़ी पूजी हमारी जनरेशन है, और आने वाली जनरेशन निश्चित तौड से दुनिया के बिसुग अगनबाडी सेंटर है, 11,60,000 आज इतने हो गए, जहां पहले पानी नहीं उपलब था, वहां ड्रिंकिंग वाटर फेसिलिटी भी है, 10,19,000 जो हमारे अगनबाडी केंदर आप्रिसनल्स हैं, वो कम्मुनिटी में आ गया है, गौर्मेंट के स्कूल बिल्डिंग्स में आ ग अगनबाडी वरकर हाज देश में बड़ी भारी संख्या में, 13,29,000 हैं, और 11,85,000 हमारी हैं, अखिर इनका रोल क्या है, इनका रोल तो पूरा देश नहीं जानता हो, लिए आज आपके माधिम से मैं कहना चाहता हूँ, कि अखिर जब पूरी दुनिया में युनिसफ ने कह कि देश की में कहीं ने कहीं, संजुक्त राष्ट सास्तिम्री दी ने कहा कि बच्चों का मृत उदर कम होना चाहिए, तो दुनिया ने इसको लिया हो ना लिया हो गम भीड़ता से, लेकिन हमारे देश ने, चाहे बढ़ते हुए कहीं भी बच्चों के मृत उदर की या जच आज इनके दाओं में जिस काम को हमने करना सुरू किया, जहां 2011 में मौटल्टी रेट 46 थी, वो घट करके 2017 में 33 रह गई और जो कुपोसित बच्चे थे, उनने कितना रेडिक्सन आया है, मैं अधिश्टाता मोहदे बहुत गंभीर विसे है, कि आज उस दिसा में कितना प्रया के उपर खास फोकस, चाहिए गल चाहिड हो, चाहिए मेल चाहिड हो, कि आज उनको कुपोसित न हो, यह पहले 2005-2006 तक लगवग 48 परसंट, लगवग देश की आधी आबादी, देश की आधी आबादी कुपोसित होती थी, यह भारत वो साउथिस्टेजिया का थर्ड अधी जी के नेत्त में, और आज दो वैक्सीन हमने निकाल लिया, आसपास तो किसी कंट्री ने निकाला नहीं, हम 22 कंट्रीज को वैक्सीन दे रहे हैं, और अपने जो नेवर फर्स्ट, उनको हम मुफ्त दे रहे हैं, आज सहायता कर रहे हैं, ब्राजील के रस्पती ने यूनी बन करके दुनिया के लोगों की रच्छा करने का काम कर रहा है तो निश्चित तोड से ये प्रयास है इस सरकार का ये प्रयास इस बात का दो तक है इस बात का प्रतीक है कि अगर हम उस कोबिट की चुनोटी पे जिस पे चुनोटी पे जिस पे चाहे चाहे चाइना हेल जिस तरह से 97.54% हमारी recovery rate हो गई, 1.4% दुनिया का सबसे minimum, सबसे, मतलब nominal rate है, तो एक तरह से हम ने किया, और आज दुनिया के बड़े-बड़े Europe या US जिस तरीके से हैं, तो आज वो काम करें, हम इस काम को क्या है, आज यहां 40% था, आज 2015-16 की बात मैं कर रहा हूं, National Family Health Survey 4 क अभी, अभी National Family Health Survey 5 की रिपोर्ट नहीं आई है, मैं इसको भी कहता है, लिए 18 स्टेट में इसको लागू कर दी, तो 15-16 में जब हमारी सरकार आई, इस पे जब ने फोकस किया, तो वो कुपोसित बच्चों की संख्या 48% से घटके 38% रह गई, और निश्चित तोर से उत्तर काम कर रहा है, नुट्रेशन का काम कर रहा है, हेल्थ चेकप का काम कर रहा है, रिफरल सर्विशेज का काम कर रहा है, प्री स्कूल एजुकेशन का काम कर रहा है, और नुट्रेशन और हेल्थ इंफॉर्मेशन जो पंद्रा साल से पैतालिस साल तक की महिलाएं हैं, उनके ब तो उनको दोजार रुपया एक अलग से दिया गया हमको इंसुरेंस कबरेज आंगनबाडी के लोगों को दिया गया लेकिन यह आंगनबाडी के लोगों को नहीं मिला तो इस बात को विचार के क्योंकि जिस तरीके से COVID-19 में अगर आसा वहुए या आसा बहने घर घर निकल न क्योंकि आज उस लॉगडाउन में भी जो आंगनबाडी सेंटर्स ने किया है COVID-19 कि फंक्शिनिंग आफ आंगनबाडी सेंटर्स दूरिं को बिच नाइटीन डिस्टिविशन साफ फूड आइटम से निकल करके हमारी आंगनबाडी की बहने हमारी सहाई का उस लॉगडाउ उनके दौरान भी उसी तरह से कोरोना के योधा की तरीके से लोगों के घरों पे जाकर के जहां गर्वती महिलाएं थी उनके बीच में या जहां चोटे बच्चे थे उनके बीच में जाकर के और जिस तरह से ready to eat या पुस्टाहार या अनाज बाटने का काम किया है अधिष् तौर से इस सदन के माध्यम से अपनी उनागनबारी की बहनों को भी बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूँ, अपनी उन महिलाओं को, सहाहिकों को देश सलाम कर रहा है, कि कोरोना में जहां बड़े-बड़े लोग डर गए थे, लोग अपनी दहलीज से बाहर नहीं निकल रहे थे, लोग अपनी जिंदगी की हिफाजत की सलामती की दुआ कर रहे थे, वहां ये हमारी बहने अपने जान को जोखिम में डाल करके, दूसरों की जिंदगी बचाने का, प्रधानमंती मोदी जी के आवाहन पे, जिस तरह से कन्या कुमारी से कस्मीर तक काम किया है, तो 10,22,000 वरकर को, ICDS, उनके मतलब फंक्शिनलीज को, वरकर्स को, दो हजार बीस के दिसंबर तक ट्रेंड कर दिया गया, उनकी कैपसिटी बिल्डिंग भी हो रही है, आखिर ये गाउं में कभी इनको कोई जाता था, ये आंगनबाडी के नाम पे एक जमाना था, कि किस तरीक संगिये से वो महिलाएं उसी केंद पर रहती थी, लोगों को लगता था कि पुस्टाहार नहीं पहुच रहा है, पुस्टाहार भी था, तो वो स्टेट लेविल पर जिस गुरवत्ता का होना चाही था, वो गुरवत्ता नहीं था, आज ये कोशिस होती है, यहां से जिस तर स्टेक्चर में हम रहे रहे हैं, लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि आज उस संगिये धाचे में, एक सेकिंड, जरा रुकिए बस, नौ बज रहे हैं, सदन की सहमती हो, तो दो घंटा समय बढ़ाया जाए अभी, बाद में फिर देखेंगे, जैसे आफे शक्ता होगी, बारा बे